आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने पहले से एग्ज़ाम की कोई भी तैयारी नहीं की होगी और आप एग्ज़ाम की तैयारी करना स्टार्ट किए हैं जब आपके एग्ज़ाम या तो एक दिन बाद हैं या दो दिन बाद या तो मैक्सिमम दस दिन का समय आपको मिल जा रहा है। अब आप एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए जब पढ़ते हैं तो बुक पढ़ने से शायद आपको कुछ कुछ टॉपिक समझ आएंगे और कुछ कुछ टॉपिक्स नहीं भी समझ आएंगे। अगर आप बुक से कुछ टॉपिक समझ भी जा रहे हैं फिर भी आपके पास इतना समय नहीं है कि आप पूरी बुक को इस समय पढ़ सकें, क्योंकि बुक में विस्तारपूर्वक हर एक टॉपिक के बारे में लिखा होता है। और फिर आप इस समय नोट्स के लिए सोचते हैं कि कहीं से हमें नोट्स मिल जाएं, और इग्नू में नोट्स मिलना बहुत ही कठिन है। माना अगर नोट्स मिल भी जाते हैं तो या तो आपको उनमें से कुछ समझ नहीं आता या फिर समझ ना आने के साथ साथ आप सोचते हैं कि इसमें इतना नहीं लिखा है जितना हम एग्जाम की तैयारी करने के लिए पढ़ सकें। आज मैं आपके इन सभी टॉपिक को बताऊंगा और आपको अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन इस एक या दो दिन में कैसे करना है वह बताऊंगा। मैं आपको जितना बताऊंगा उससे आपको आइडिया तो मिल ही जाएगा एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने का, लेकिन यह भी आपकी नॉलेज के आधार पर डिपेंड होगा। सबसे पहले आप अपनी बुक को ओपन कर लीजिए। अब आपको उसमें एक एक टॉपिक को पढ़ना है। अब आप कहोगे अभी तो बोला कि बुक को नहीं पढ़ना है, फिर को बता रहे हो कि बुक से ही पढ़ना है। मैंने सिर्फ बुक को ओपन करने के लिए बोला है। अभी आपको बुक इसलिए नहीं ओपन करना है कि उसको आपको पढ़ना है ना। इस समय आप इस अवस्था में हो कि आप बुक को पढ़ सको और ना ही आप उससे नोट्स बना सकते हो, क्योंकि आपके पास बहुत ही कम टाइम है। आपको इस समय बस पढ़ना है और टॉपिक को थोड़ा-थोड़ा समझना है, जिससे आप एग्जाम्स में उन टॉपिक्स को अपने आप कैसा भी बनाकर लिख पाएँ। आप बुक में अपने टॉपिक को देखो और उस टॉपिक को आप गूगल पर सर्च करो। यहाँ आपको उस टॉपिक से रिलेटेड हज़ारों आर्टिकल्स दिखेंगे, यानी बहुत तरह की वेबसाइट्स यहाँ पर आपको उस टॉपिक को बताने के लिए दिखेंगी। आपको जिस भी लैंग्वेज में पढ़ने से समझ आता है आप उसी लैंग्वेज में अपने टॉपिक्स को सर्च करो। आपको यहाँ उन टॉपिक्स के बारे में छोटे-छोटे लेख्स मिलेंगे। ये सभी अच्छे से एक्सप्लेन किए हुए होते हैं और बहुत ही छोटे लेख होते हैं। आप इनको एक दो मिनट में पढ़कर अपने टॉपिक्स को समझ सकते हैं। अगर आपके एक दो टॉपिक ऐसे हैं जो आपको समझ नहीं आ रहे हैं, उनको आप यूट्यूब पर सर्च कीजिए, वहाँ पर आप दो तीन मिनट की शॉर्ट वीडियो से उनको समझ लीजिए और फिर चाहे आप उसको एक बार फिर से यहाँ पर पढ़ लीजिए, जिससे आपको वह पूरी तरह से एक्सप्लेन हो जाएगा। आपका मेन काम रहेगा यहाँ पर उन टॉपिक्स को समझना, ना कि उन्हें याद करना। आप अगर एक बार पढ़ भी लेते हैं तो आप उन टॉपिक्स को समझ जाएंगे। यह आपके बहुत ही अच्छे नोट्स होंगे। इनसे आप एक दिन में ही अपनी एग्जाम्स की पूरी तैयारी कर सकते हैं। आप में से बहुत से लोग सॉल्व्ड असाइनमेंट से एग्जाम की तैयारी करना चाह रहे होंगे, लेकिन मेरे हिसाब से वह आपकी तैयारी के लिए अच्छा विकल्प नहीं है, क्योंकि उसमें आपको कुछ सीमित क्वेश्चन आंसर ही मिलेंगे और उसमें आपको सारे टॉपिक्स भी समझ नहीं आएंगे, क्योंकि वह एक के बाद एक नहीं समझाए जाते हैं, वह सिर्फ एक एक प्रश्न होते हैं। इसके लिए मैं आपको नहीं कहता कि आप उनको पढ़ें। हाँ, आप उससे लास्ट टाइम में पढ़ सकते हैं जब आपके एग्ज़ाम के लिए तीन चार घंटे का टाइम बचे। आशा करता हूँ आपको इससे अपने एग्ज़ाम की तैयारी करने में अच्छी हेल्प मिलेगी। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना और इस वीडियो को लाइक कर देना और अन्य स्टूडेंट को भी शेयर कर देना, जिससे वो भी अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन अच्छे से कर पाएँ। Thanks for watching.